पिछले दिनों हमारे प्रधानमंत्री की एक वीडियो आई थी, जरा सुनिए उन्होंने क्या कहा था।
लक्षद्वीप की सुंदरता को शब्दों में समेटना बहुत मुश्किल है। जो लोग दुनिया के अलग अलग देशों के द्वीपों को देखने जाना चाहते हैं, वहां के समंदर से अभिभूत है, उनसे मेरा आग्रह है कि वो पहले लक्षद्वीप आकर जरूर देखें।
आखिर मोदी जी लक्षद्वीप में क्या देखने की बात कर रहे हैं? लक्षद्वीप आप कैसे जा सकते हैं, कितना खर्चा लगेगा, यही सब तो हम आपको आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। लक्षद्वीप भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, जिसका क्षेत्रफल मात्र 32 वर्ग किलोमीटर है और यह अरब सागर में स्थित छोटे-छोटे कई सारे द्वीपों का समूह है। संस्कृत या मलयालम भाषा में लक्षद्वीप का अर्थ होता है एक लाख द्वीप। हालांकि वर्तमान में यह तकरीबन 100 द्वीपों का समूह है, जिसमें सभी पर आबादी नहीं है। कुछ ही ऐसे द्वीप हैं जिस पर लोग रहते हैं। लक्षद्वीप के 36 बड़े द्वीपों में कुल 10 पे ही लोग रहते हैं और उन सब की आबादी मिलाकर तकरीबन पैंसठ हजार के आसपास है। यह कम आबादी वाला क्षेत्र है, लेकिन अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है। अब तक यह लो प्रोफाइल जरूर था, लेकिन आज की तारीख में पूरी दुनिया के लोग लक्षद्वीप के बारे में जानना चाहते हैं। लक्षद्वीप समुंदर में स्थित है, तो ट्रेन या बस की डायरेक्ट कनेक्टिविटी तो यहाँ से हो नहीं सकती। आप लक्षद्वीप दो तरीके से जा सकते हैं, या तो वायु मार्ग से या फिर जल मार्ग से। लक्षद्वीप के अगत्ती द्वीप पर एक एयरपोर्ट है जो ऑपरेशनल एयरपोर्ट है। हालांकि इसके एक्सपेंशन के लिए भारत सरकार अपनी उड़ान योजना के तहत प्रोजेक्ट लेकर आई है, जिसमें इस एयरपोर्ट का विस्तार किया जाना बाकी है। अगत्ती का एयरपोर्ट छोटा किंतु ऑपरेशनल है और यहाँ कोचीन से लगभग रोज़ाना ही फ्लाइट्स आती जाती हैं। नियरेस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो वो कोचीन का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जहाँ भारत के दूसरे सभी राज्यों से और विश्व के लगभग तमाम देशों से डेली फ्लाइट्स हैं, जिससे आप लक्षद्वीप पहुँच सकते हैं। अगर जलमार्ग की बात करें तो कोचीन से आपको कई सारी फेरीज या शिप क्रूज मिल जाएंगे। इतना ही नहीं, आपको पश्चिम बंगाल कोलकाता से भी शिप क्रूज मिल जाएंगे जो आपको लक्षद्वीप की सैर करा सकते हैं। सबसे मज़ेदार बात ये है कि मालदीव आप जिन सभी सुविधाओं या सुख का आनंद उठाने के लिए जाते हैं, वो सब आपको लक्षद्वीप में आसानी से मिल जाता है। कुछ डेवलपमेंट यहाँ हुआ है और कुछ हो रहा है, बाकी आने वाले दिनों में हो जाएगा। आप अगर मालदीव की जगह लक्षद्वीप को अपना हॉलिडे डेस्टिनेशन चुनते हैं तो आपके पैसों की काफ़ी सारी बचत हो जाती है। लगभग वन फिफ्थ कीमत पर ही आप यहाँ पर एक लग्जरी हॉलिडे प्लान कर सकते हैं। दो लोगों के तीन से चार दिन के स्टे की अगर आप कंपेयर करें, प्राइस कंपेयर करेंगे मालदीव से लक्षद्वीप का, तो मालदीव में जहां आपको करीब डेढ़ लाख रुपए का खर्च आएगा, वहीं लक्षद्वीप में पच्चीस से तीस हज़ार में दो से दो लोग तीन से चार दिन के लिए स्टे कर सकते हैं। तो प्राइस सेविंग, कॉस्ट सेविंग यहाँ आपकी हो जाती है। इसका मतलब अगर आप अपनी मालदीव की यात्रा के बजाय लक्षद्वीप की यात्रा चुनते हैं तो बराबर खर्चे में आप सिर्फ कपल ही इस हॉलिडे का मज़ा नहीं लेंगे, बल्कि साथ में आपके बच्चे, आपके पेरेंट्स और आपके ग्रैंड पेरेंट्स भी आपके साथ इस टूर का मज़ा ले सकेंगे इतने ही खर्चे में। लक्षद्वीप बेहद खूबसूरत है, प्राकृतिक सौंदर्य यहाँ कूट कूट कर भरा हुआ है। आप यहाँ पर समुंदर किनारे खूबसूरत बीचेस का मज़ा ले सकते हैं। यहाँ समुंदर का पानी इतना साफ नज़र आता है जितना शायद दुनिया के किसी भी कोने में नहीं होगा। बीचेस काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी साफ सुथरे हैं। आपको यहाँ नन्हे छोटे जीव चलते फिरते भी नज़र आ जाएंगे। बहुत सारे खूबसूरत रिसोर्ट और होटल्स यहाँ बने हुए हैं। आप अंडर वाटर भी यहाँ जाकर कोरल रीफ देख सकते हैं। यहाँ के लगून बहुत खूबसूरत हैं। यहाँ पे कई तरह के वाटर गेम्स होते हैं, एडवेंचरस स्पोर्ट्स किए जाते हैं जिसमें आप हिस्सा ले सकते हैं, मज़े ले सकते हैं। यहाँ प्राकृतिक रूप से नारियल के पेड़ बहुत सारे हैं और यहाँ पर नारियल के छिलके से कोकोनट क्वायर या नारियल की रस्सी बनाई जाती है। आप चाहें तो ऐसी छोटी-छोटी फैक्ट्रीज़ को विजिट कर सकते हैं, ये आपके लिए एक अनूठा एक्सपीरियंस होगा। हालांकि इन दिनों नारियल की रस्सी का घरेलू काम में उपयोग बंद हो गया है, पर फिर भी शिप में और शिप से जुड़े हुए उद्योग में इसका इस्तेमाल आज भी होता है। हमारे दरवाज़ों पर डोर मैट में ये आज भी लगते हैं और मैट्रेसेस में भी इनका इस्तेमाल होता है। समुंदर के बीच में होने के कारण फिशिंग भी यहाँ के लोगों का एक मुख्य पेशा है। यहाँ के लोग टूना मछली को पकड़ते हैं और उसे एक्सपोर्ट भी करते हैं। आप अगर लक्षद्वीप में रुकते हैं और आप नॉन वेजिटेरियन खाना, स्पेशली सी फूड खाना पसंद करते हैं तो टूना को ज़रूर टेस्ट करें। आपके लिए यह एक अनूठा अनुभव होगा। एडवेंचर पसंद है तो स्कूबा डाइविंग ज़रूर करें, उसकी यहाँ पे सुविधा है। आप अकेले नहीं जाएंगे, आप बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे क्योंकि आपके साथ दो गोताखोर जाएंगे जो आपको डुबकी लगवाएंगे। यहाँ का मिनिकॉय आइलैंड, जिसे स्थानीय भाषा में मलिकू या मलिकाई कहा जाता है, यह भी बहुत खूबसूरत और लोगों के बीच बहुत ही पॉपुलर डेस्टिनेशन है जहाँ वो घूमने जाते हैं। तो इसे भी Explore करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बहुत ही खूबसूरत यादें देकर जाएगा यह आपको। आप बंगाराम भी जा सकते हैं, यह बहुत ही खूबसूरत लगून है और यहाँ आपको रिसोर्ट काफ़ी सारे मिल जाएंगे जो बीचेस पे साइड पे ही बने हुए हैं। ये बहुत खूबसूरत जगह है स्टे करने के लिए, इसे Explore ज़रूर करना चाहिए। और Kavaratti तो लक्षद्वीप की राजधानी है, वहाँ तो आपको जाना ही चाहिए। यहाँ बहुत खूबसूरत मरीन म्यूजियम है जहाँ आपको मछलियों की अनगिनत प्रजातियाँ देखने को मिलेंगी।
एक इंपॉर्टेंट बात हम आपको ज़रूर बता देना चाहेंगे कि लक्षद्वीप में जाने के लिए आपको आधिकारिक परमिट की आवश्यकता पड़ती है, जो भारतीयों को भी लेना पड़ता है। ये आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं, जो इस जो lakshadweep tourism की आधिकारिक वेबसाइट से भी आपको मिल जाएगा। आप यहाँ आते हैं तो कुछ न कुछ खरीदारी ज़रूर करते हैं। यहाँ के लोकल मार्केट में खरीदने के लिए बहुत सारी नायाब चीज़ें आपको मिलेंगी, जो आप अपने अपनों के लिए सौगात के तौर पर ले जा सकते हैं। आपको खाने के लिए यहाँ वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों ही चीज़ें मिलती हैं। लक्षद्वीप कब आना है ये जानना भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। वैसे तो यहाँ सितंबर से लेकर मई तक काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती है पर्यटकों की, लेकिन आप यहाँ साल के 12 महीने कभी भी आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ का तापमान काफ़ी मॉडरेट रहता है। ना बहुत सर्दी पड़ती है, ना बहुत गर्मी पड़ती है। मौसम हमेशा ही सुहाना रहता है, तो आप जब चाहे आ सकते हैं, बस आपके पास छुट्टियाँ होनी चाहिए। तो आप लक्षद्वीप कब जा रहे हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारी वीडियो कैसी लगी ये भी बताइए। बचपन में कई छुट्टियां अपने पेरेंट्स के साथ आपने बिताई होंगी, क्यों ना इस छुट्टियों में अपने पेरेंट्स को अपने बच्चों के साथ घूमने ले जाइए।